हेलो फ्रेंड, एक फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल major Target पर। तो फ्रेंड, आज हम लोग मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए class 10 के साइंस यानी कि विज्ञान के क्वेश्चंस बैंक को देखेंगे। और दोस्तों इस क्वेश्चन बैंक में जो है ना 2011 की में पूछे गए सभी सवालों को हल करेंगे जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड, अगर आप भी इस बार मैट्रिक बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं ना तो Vvi क्वेश्चन को ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों ये सभी प्रश्न आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट इसी से ही आएगा। इस ये जो बीस ये जो बत्तीस ऑब्जर्व क्वेश्चन है ना आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे ही जाएंगे, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक का दोस्तों ये पहला पार्ट है। तो फ्रेंड फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं ना तो ये मेरा ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप लोग फटाफट से जो है ना मेरा व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइएगा, six two zero six zero seven six five six nine, ठीक है। इस नंबर को सेव कीजिए, आप हेलो कीजिए, आपको जो है ना व्हाट्सएप ग्रुप में तुरंत ऐड किया जाएगा। और दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा, एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना आप लोग लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर देते हैं, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न क्या कर रहा है कि विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करती है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड ऑप्शन ए में आपको दिया उसमें या फिर चुंबकीय, और ऑप्शन सी रासायनिक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के जो है ना यह उसमें मतलब उसमें प्रभाव पर कार्य करता है, इसे आप लोग को याद रखना है। यहाँ पे हमारा ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि विद्युत घंटी विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है, तो चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन को जो है ना अच्छी तरह से याद करते हुए जाना है। देखिएगा दूसरा प्रश्न क्या कर रहा है कि किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए सूत्र है। तो फ्रेंड है किसी भी कॉइल का जो रेजिस्टेंस ज्ञात करने का जो फॉर्मूला होता है ना आपको पता होना चाहिए, V बराबर क्या होता है, I R होता है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आर बराबर क्या हो जाएगा, V बटे आई हो जाएगा, ठीक है, जो कि यहाँ पे सी ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये क्या होता है कि चालक तार का प्रतिरोध होता है, भी विभवांतर होता है, और दोस्तों आई क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट यानी कि विद्युत धारा होता है। अब चले फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड ये भी प्रश्न जो है आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। देखिएगा क्या कराएगी, डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है, ठीक है। तो फ्रेंड डायनेमो से जो है दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा ये दोनों प्रकार की धाराएं प्राप्त होती है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है, तो बैटरी से जो है ना दिष्ट धारा प्राप्त होती है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे चार नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। देखिएगा क्या कराएगी, डेंगू उत्पन्न करने वाला मच्छर किस तरह के जल में रहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ साफ जल में या फिर गंदा जल में या फिर खारा जल में या फिर मृदु जल में। तो फ्रेंड है डेंगू उत्पन्न करने वाला जो मच्छर होते हैं ना, ये गंदा जल में पनपते हैं, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि मलेरिया उत्पन्न करने वाला मच्छर किस तरह के जल में पनपता है, तो ये साफ जल में पनपता है, ठीक है। मलेरिया उत्पन्न करने वाला मच्छर का नाम क्या होता है, मादा एनोफिलिज। ये मच्छर काटने से क्या होता है कि मलेरिया उत्पन्न होता है, ठीक है। और ये मच्छर कौन से जल में रहता है, तो साफ जल में रहता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पाँच नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखिएगा ये भी प्रश्न जो है ना आपके बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। क्या कराए कि निम्नलिखित में से कौन बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है। तो फ्रेंड यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे लकड़ी या फिर गोबर गैस या फिर नाभिकीय ऊर्जा और ऑप्शन डी है कोयला। तो फ्रेंड है यहाँ पे जो नाभिकीय ऊर्जा है ना ये बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों इनके अलावा लकड़ी हो गया, गोबर गैस हो गया और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ कोयला, ये तीनों जो है ना बायोगैस ईंधन का स्रोत है, इसे आपको याद रखना है। और दोस्तों आने वाले समय में क्या होगा कि कोयला खत्म हो जाएगा, इसलिए इसे हम लोग जो है ना अनवीकरणीय संसाधन कहते हैं, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। तो फ्रेंड अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखिए, आप लोग को जो है ना इसका पीडीएफ हम फ्री में देने वाले हैं, इसलिए क्वेश्चन एक एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग को लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों इस वीडियो में हम लोग प्रीवियस ईयर 2011 में पूछे गए सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे सेलेक्ट किए हैं, एक एक क्वेश्चंस को जो है ना यहाँ पे चुन चुन के यहाँ पे लाया गया है और सभी क्वेश्चंस आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड 2011 के सभी क्वेश्चंस को आप लोग इजीली याद कर लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छः नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि कृत्रिम वृक्क किन अपशिष्ट उत्पादों को उत्पादकों के रुधिर से अपोहन द्वारा पृथक करता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया नाइट्रोजन या फिर कार्बन और ऑप्शन सी ऑक्सीजन या फिर इनमें से सभी। तो फ्रेंड है कृत्रिम वृक्क जो होते हैं ना ये अपशिष्ट उत्पादकों को नाइट्रोजन रुधिर से अपोहन द्वारा पृथक करता है, इसे आपको याद रखना है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे सात नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा ध्यानपूर्वक क्या करा है कि हाइड्रा के प्रजनन किस मतलब हाइड्रा में प्रजनन किस विधि से होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका द्विखंडन विधि से या फिर मुकुलन विधि से या फिर लैंगिक जनन विधि से या फिर इनमें से सभी। तो फ्रेंड हाइड्रा में जो प्रजनन होते हैं ना ये मुकुलन विधि से होता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे आते हैं कि किसमें द्विखंडन होता है, तो फ्रेंड अमीबा में जो है ना द्विखंडन होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है।
चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। तो एक एक क्वेश्चन जो है ना काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या कराए कि किसी माध्यम के अपवर्तनांक यानी कि म्यू का मान होता है। तो फ्रेंड हम लोग यहाँ पे जानते हैं कि जो अपवर्तनांक होते हैं ना ये किसके इक्वल होता है, म्यू बराबर फॉर्मूला क्या होता है, sine i upon sine r होता है। कहने का अर्थ है जो आपतन कोण होते हैं ना, आपतन कोण तथा अपवर्तन कोण का अनुपात क्या होता है, स्थिर रहता है, कांस्टेंट रहता है, नियत रहता है, जो कि यहाँ पे बी ऑप्शन में दिया हुआ है sine i upon sine r. इसे हम लोग क्या कहते हैं, स्नेल्स के नियम के नाम से भी जानते हैं, यानी कि स्नेल्स का लॉ भी कहते हैं। आपके बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं कि स्नेल्स का नियम क्या होते हैं, तो sine i upon sine r होते हैं। तो फ्रेंड ये साइन आई का मतलब क्या होता है, आपतन कोण होते हैं, और दोस्तों ये साइन are का मतलब क्या होता है, अपवर्तन कोण होता है। इनका मान क्या होता है, कांस्टेंट रहता है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए। क्या कराए कि दाढ़ी बनाने में कौन दर्पण उपयुक्त है। तो फ्रेंड दाढ़ी बनाने में जो है ना अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों जो ऐनक होते हैं, जो हम लोग घर में शीशे शीशे से अपना फेस देखते हैं ना, तो वो कौन सा दर्पण होता है, समतल दर्पण होता है। और वाहनों के जो साइड मिरर होता है जिसे हम लोग पार्श्व पक्ष दर्पण के नाम से जानते हैं, ये कौन सा दर्पण का होता है, उत्तल दर्पण का होता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दस नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण, ये भी प्रश्न आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। क्या कराए कि स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का झुकाव अधिक होता है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है। तो फ्रेंड है जब प्रिज्म से सफेद प्रकाश को गुजारा जाता है तो पर्दे पर सात रंग की पट्टी प्राप्त होती है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो झुकाव होता है ना कौन सा रंग का होता है आप लोगों को बताना है। तो फ्रेंड सबसे ज़्यादा झुकाव जो होता है ना वायलेट यानी कि बैंगनी कलर का होता है, और सबसे कम जो झुकाव होता है रेड कलर का होता है, ठीक है। इसे आप लोग को याद रखना है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन में दिया हुआ बैंगनी कलर, जो कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे ग्यारह नंबर प्रश्न क्या करा है कि प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया संयोजन क्रिया के द्वारा, फिर प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, या फिर अपघटन द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है प्रकृति में जो ऑक्सीजन का जो संतुलन बना रहता है ना प्रकाश संश्लेषण के द्वारा बना रहता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिएगा ध्यानपूर्वक एक क्वेश्चन को याद करते हुए जाना है। क्या कराए कि पौधों में श्वसन क्रिया के अंतर्गत एडीपी के टूटने से कितनी ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है। तो फ्रेंड जब पौधे में श्वसन क्रिया के अंतर्गत जब एटीपी टूटता है ना तो कितना ऊर्जा मुक्त होता है, तो तीस दशमलव पाँच कैलोरी जूल प्रति मोल ऊर्जा मुक्त होती है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। एक एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग जो है ना लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो फ्रेंड देखिएगा तेरह नंबर प्रश्न क्या करा है कि मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड मानव हृदय में जो है ना चार चैम्बर पाए जाते हैं, दो नीले और दो आलिंद। टोटल कितने चैम्बर पाए जाते हैं, कितने कोष्ठ होते हैं मानव हृदय में? चार चैम्बर होते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्या कराए कि मानव हृदय का औसत प्रकुंचन दाब है लगभग। तो फ्रेंड यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका एक सौ बीस एम एम एच जी या फिर एक सौ पचास एम एम एच जी या फिर नब्बे एम एम एच जी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड मानव हृदय का जो औसत प्रकुंचन दाब होता है ना एक सौ बीस एम एम एच जी होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों सामान्य मनुष्य का जो रक्त दाब यानी कि ब्लड प्रेशर होता है ना एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम एच जी होता है, इसे आपको याद रखना है। ये भी प्रश्न जो है आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्या करा है कि पौधों में वाष्प उत्सर्जन किस भाग में होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको जड़ में या फिर तना में या फिर पत्ता में और ऑप्शन डी है फूल में। तो फ्रेंड पौधों में जो वाष्प उत्सर्जन की जो क्रिया होता है ना पत्ता में होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि हीलियम कैसा तत्व है। तो फ्रेंड ये जो हीलियम होते हैं ना कैसा तत्व होते हैं, अक्रिय या फिर क्रियाशील या फिर सक्रिय या फिर उदासीन। तो ये हीलियम जो होते हैं ना कैसा तत्व होते हैं, अक्रिय तत्व होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों हीलियम क्या होते हैं कि काफ़ी हल्के गैस होते हैं। और दोस्तों हीलियम का उपयोग कहाँ पे किया जाता है, जो वायुयान होते हैं ना उसके उसके टायरों में, मतलब वायुयान के टायरों में हवा भरने के रूप में हीलियम गैस का उपयोग किया जाता है, ठीक है, इसे आपको याद रखना है। अब चले फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन की परमाणु संख्याओं का अनुपात कितना होता है। तो फ्रेंड सबसे पहले यहाँ पे आपको जानना जरूरी है जो जल का जो अनुसूत्र होता है ना एच टू ओ होता है, तो यहाँ पे हाइड्रोजन का दो अनुपात हो जाएगा परमाणु संख्या में और ऑक्सीजन का एक हो जाएगा, ठीक है, यानी कि दो अनुपात एक के अनुपात में होता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चले फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। क्या कराए कि आवर्त सारणी में कितने आवर्त है। तो फ्रेंड ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ सात या फिर नौ और ऑप्शन सी आठ या फिर बारह। तो फ्रेंड आवर्त सारणी में जो है ना कितने आवर्त होते हैं, तो सात आवर्त होते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों जो आवर्त सारणी होते हैं ना कितने, मतलब आवर्त सारणी में कितने वर्ग होते हैं, तो अठारह वर्ग होते हैं, साथ में से भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। आप लोग जो है ना एक एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके आपको बताना है लाइव चैट में। तो फ्रेंड प्रश्न को ध्यानपूर्वक देखिएगा क्या कराए कि सिलिका क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सिलिका क्या होते हैं। तो फ्रेंड ये ऑप्शन ए में आपको धातु या फिर अधातु या फिर उपधातु और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड ये जो सिलिका होते हैं ना उपधातु होते हैं, इसे आपको याद रखना है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बीस नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्या करा है कि सिंगल बॉन्ड OH का क्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको कीटोन या फिर एल्डिहाइड और ऑप्शन सी एल्कोहल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है सिंगल बॉन्ड का क्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, एल्डिहाइड कहते हैं, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जो है ना काफ़ी महत्वपूर्ण है 2011 में पूछे गए सभी सवालों को हल कर रहे हैं, इसलिए जो है ना आप लोग एक एक क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। और दोस्तों ये सभी प्रश्नों का जो है ना पीडीएफ फ्री में अपने वेबसाइट पर देने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर आगे तक देखिए, आपको बता देंगे कि आपका पीडीएफ कहाँ पर मिलेगा। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक है। तो फ्रेंड है विद्युत शक्ति यानी कि ये इलेक्ट्रिक पावर का जो एसआई मात्रक होता है ना क्या होता है, वाट होता है, इसे आपको याद रखना है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों बल का ऐसे मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है। और दोस्तों न्यूटन को एन के द्वारा दिखाते हैं, जो वो ये वोल्ट होता है ना, ये वोल्ट विभवांतर या फिर विद्युत विभव का ऐसे मात्रक होता है, इसको भी के द्वारा दिखाते हैं। और दोस्तों जूल जो होते हैं ना ये कार्य या फिर ऊर्जा का ऐसे मात्रक होता है, इसे हम लोग जैसे दिखाते हैं, इसे आपको याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखिएगा क्या करा है कि सामान्य दृष्टि के समा यहाँ पे आपको बताना है कि सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी जो होती है ना कितना होता है वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट दर्शन की जो न्यूनतम दूरी होती है ना 25 सेंटीमीटर होती है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए जो सुस्पष्ट दर्शन की जो अधिकतम दूरी होती है ना अनंत होती है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अगर आपको अनंत अगर आपको अधिकतम दूरी बोला जाए तो आप लोग को अनंत करना है, और दोस्तों आपको न्यूनतम दूरी बोला जाए तो आपको पच्चीस सेंटीमीटर करना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखिएगा क्या कराए कि बायोगैस के प्रमुख घटक क्या है। तो फ्रेंड है बायोगैस के प्रमुख घटक क्या होंगे वही आप लोग को बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको मीथेन या फिर ऑक्सीजन या फिर प्रोपेन और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड बायोगैस के जो प्रमुख घटक होंगे ना क्या होंगे, मीथेन होंगे, इसे आपको याद रखना है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौबीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि मनुष्य में चीनी के पाचन में कौन हार्मोन सहायक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ ऑप्शन ए में आपको इथिलीन या फिर इंसुलिन या फिर एस्ट्रोजन या फिर टेस्टोस्टेरोन। तो फ्रेंड है मनुष्य में चीनी के पाचन में जो है ना कौन ऐसा हार्मोन है जो सहायक होते हैं, तो इंसुलिन सहायक होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे हमारा बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
और दोस्तों जो मनुष्य में जो इंसुलिन की कमी, इंसुलिन नामक हार्मोन की कमी से जो रोग होता है ना, कौन सा रोग होता है? मधुमेह नामक रोग होता है। सीधी इसे आपको याद रखना है, ठीक है। कौन सा रोग होता है इंसुलिन कमी के कारण? मधुमेह नामक रोग होता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पच्चीस नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिएगा प्रश्न एक रहा है कि मनुष्य की कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या है। तो फ्रेंड मनुष्य की कोशिका में जो गुणसूत्र की जो संख्या होती है ना 46 यानी कि 46 गुणसूत्र होती है, इसे आपको याद रखना है, ठीक है। और दोस्तों एक प्रश्न ये भी पूछे जाते हैं कि मनुष्य में, मनुष्य की कोशिका में गुणसूत्र के कितने जोड़े होते हैं, ठीक है, यानी कितने जोड़े गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। तो तेईसवें जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं मनुष्य की कोशिका में, इसे आपको याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छब्बीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यानपूर्वक देखिएगा आप कि श्वसन कैसी रासायनिक अभिक्रिया है। तो फ्रेंड है ये जो श्वसन होते हैं ना, यह एक तरह का उपचयन रासायनिक अभिक्रिया होता है। इसे हम लोग ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि जब हम लोग सांस को छोड़ते हैं तो इसमें क्या होता है कि ऊष्मा का उत्सर्जन होता है और इसमें ऑक्सीजन का योग होता है, ठीक है। इसलिए यह एक प्रकार का क्या होता है कि उपचयन रासायनिक अभिक्रिया और ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया के अंतर्गत ये श्वसन को रखा गया है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्ताईस नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि ओम के नियम में किसका मान अचर होता है, ठीक है। तो फ्रेंड जो ओम का नियम होता है ना, क्या होता है, भी समानुपाती आई होता है। कहने का अर्थ यहाँ पे आर बराबर क्या हो जाएगा, भी बटे आई हो जाएगा, ठीक है। तो कांस्टेंट जो होता है ना, प्रतिरोध का मान क्या होता है, कांस्टेंट रहता है, इसे आपको याद रखना है, ठीक है। जो कि यहाँ पे ए ऑप्शन में दिया हुआ है, यानी कि ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अट्ठाईस नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्या करा कि लोहा ऑक्सीजन से संयोग कर क्या बनाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए में आपको दिया हुआ आयनिक यौगिक या फिर लोहा अयस्क या फिर लोहा ऑक्साइड या फिर हेलोजन, और ऑप्शन डी है अम्लराज। तो फ्रेंड लोह ऑक्सीजन से, लोहा जो ऑक्सीजन से संयोग करके क्या बनाता है, लोह ऑक्साइड बनाता है, इसे आपको याद रखना है। और दोस्तों यह लोह ऑक्साइड या फिर आयरन ऑक्साइड भी कह सकते हैं। इसका जो रासायनिक सूत्र यानी कि अनुसूत्र जो होता है ना F E two O three होता है, इसे आपको याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा उनतीसवां प्रश्न क्या कराए कि दो तंत्रिकाओं के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड दो तंत्रिकाओं के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं, सिनेप्स कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे तीसवां प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि वह कौन सी धातु है जिसे चाकू से काटा जा सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड ऑप्शन ए में आपको सोडियम या फिर मरकरी या फिर कॉपर या फिर लोहा। तो फ्रेंड है तीन ऐसे एलिमेंट होते हैं जिसे हम लोग चाकू से आसानी से काट सकते हैं। सोडियम हो गया, लिथियम हो गया और दोस्तों इनके साथ साथ पोटेशियम होते हैं। ये तीनों को हम लोग जो है ना चाकू से आसानी से काट सकते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये जो सोडियम होते हैं ना इसको किरोसिन तेल में डुबो कर रखा जाता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है।
अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे इकतीस नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न को देखिएगा कि हीरा किस तत्व का अपरूप है। तो फ्रेंड हीरा जो होते हैं ये कार्बन के अपरूप होते हैं, इसे आपको याद रखना है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों कार्बन के कितने अपरूप होते हैं, तो तीन अपरूप होते हैं, क्या क्या होते हैं, तो तो फ्रेंड पहला होता है आपका हीरा और दूसरा होता है आपका फुलरीन, ठीक है। और दोस्तों तीसरा क्या होता है, ग्रेफाइट होता है। कार्बन के तीन अपरूप होते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न को देखिए देखना है क्या करा है कि आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के लिए यहाँ पे आपको बताना है कि आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के एक तत्व का नाम लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको हाइड्रोजन या फिर हीलियम या फिर दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के तत्व का जो नाम होते हैं ना, क्या क्या होते हैं, हाइड्रोजन होते हैं, हीलियम होते हैं, यानी कि ये दोनों होते हैं। इसे आपको याद रखना है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का एच डब्ल्यू क्वेश्चन। तो फ्रेंड आप लोग इसका राइट आंसर जल्दी से हमें कमेंट करके बताइए। और जो यहाँ पे हम लोग 2011 के questions previous year question bank को जो सोल्व किए ना, आप लोग को पहले से कितना प्रश्न पहले से आपको याद था दोस्तों, आप लोग इसका जवाब आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों ये सभी प्रश्न, इनमें से काफ़ी सारे प्रश्न जो है ना आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत लड़ेगा। और दोस्तों इसका पीडीएफ हम फ्री में देंगे अपने वेबसाइट पर। तो पहले इसका राइट आंसर आप लोग बता दीजिए, इसका राइट आंसर क्या लगता है कि सोलर कुकर में कौन सा दर्पण उपयुक्त होता है, समतल दर्पण का या फिर उत्तल दर्पण का या फिर अवतल दर्पण का या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर क्या लगता है जल्दी से आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं ना, तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine, ठीक है। इस नंबर को सेव कीजिए, आप हेलो कीजिए, आपको जो है व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। और दोस्तों चलिए आप लोग को लेके चलते हैं कि आप लोग फ्री में पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड फ्री में यहाँ पे एनसीईआरटी का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए या फिर क्वेश्चन बैंक का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए जो है आपको सिंपली अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर पे चले आना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे सर्च करना होगा मेजर टारगेट्स डॉट कॉम, ठीक है। तो फ्रेंड जैसे ही मैं यहाँ पे मेजर टारगेट्स डॉट कॉम लिखते हैं ना, तो इस तरह का कुछ इंटरफेस आने वाला है। तो आपको कुछ नहीं करना, मैट्रिक एग्जाम 2023 के लिंक पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे ही इसमें क्लिक करते हैं ना, तो यहाँ पे आपको क्लास टेन का यहाँ पे जो है ना एनसीईआरटी सोल्यूशन मिल जाएगा बिहार बोर्ड का, ठीक है। यहाँ पे साइंस का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ साथ यहाँ पे subjective type question, short type, long type, सभी टाइप के प्रश्न जो है ना यहाँ पे आपको इजीली मिल जाएगा पीडीएफ फाइल में। तो यहाँ पे देखने पा रहे हैं कि केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स का मिल जाएगा। आप लोग इजीली जो है ना किसी में भी क्लिक करके आप लोग चैप्टर वाइज पढ़ सकते हैं। और दोस्तों इनके साथ साथ जो भी विद्यार्थी अभी तक ऑनलाइन टेस्ट नहीं दिए हैं ना, तो यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट के बटन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा। और हिंदी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आज का टेस्ट चल रहा है, तो इस टेस्ट को जरूर दीजिएगा दोस्तों। इस टेस्ट को देने से पहले आप लोग जो है ना इस टेस्ट को भी दे दीजिएगा। जैसे यह टेस्ट खत्म होता है या फिर इससे पहले आप लोग इसको भी दे सकते हैं। Class ten science VVI objective question, math VVI question, ये एक तरह का मिक्स टेस्ट था जो कि बहुत ही कम स्टूडेंट दिए हैं, तो जल्दी से इस टेस्ट को दे दीजिएगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे हिंदी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का टेस्ट को ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। तो टेस्ट को देने के लिए सिंपली यहाँ पे इसमें आपको क्लिक करना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे सबसे पहले आप लोग सभी क्वेश्चंस को इजीली पढ़ लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे टेस्ट दीजिएगा, स्टार्ट के बटन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है। उसके बाद सिंपली यहाँ पे आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करके जो ना ईजिली ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड है अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा आप। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जितना भी आपका स्टडी ग्रुप है ना, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जैसे कि व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, ठीक है, इस सब ग्रुप में आप लोग जरूर शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दीजिए, फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे।